सर्दियों में तो गाजर भर भर के मिलती है, पर इसे घिसना और गाजर का हलवा बनाना बहुत ही मुश्किल लगता है। तो आज आपकी परेशानी दूर होगी। गाजर का हलवा बनाना इतना आसान होगा, आप सोच नहीं सकते हैं। बिना घिसे, बिना झंझट, बिना घंटों मेहनत के आज मैं लेकर आई हूँ गाजर का बहुत ही डिफरेंट तरीके से और बहुत ही आसान जो आप हर बार बनाना चाहेंगे। हाय, मैं हूँ सीमा, स्वागत करती हूँ आपका अपने कुकिंग चैनल में। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए शुरू करती हूँ बनाना। यहाँ पे मैंने एक के जी गाजर लिया है जो लाल कलर के और मीडियम साइज़ के। आप मोटी वाली गाजर चॉइस कीजिएगा। अगर आप इस तरीके से बनाते हैं, मेरे तरीके से बनाते हैं तो गाजर कितनी मोटी है ये मैटर नहीं करती, क्योंकि मुझे इसे घिसना नहीं है, इसे कस करके भी नहीं बनाना है, चॉप करके नहीं बनाना है। इसे ग्राइंडर में हमें पेस्ट दरदरा सा तैयार करके और दानेदार कलाकंद की तरह से हम इसे हलवा तैयार करेंगे, जो कि आप देखेंगे बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, बहुत ही फ्रेंड्स टेस्टी लगते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, बादाम, किशमिश, नारियल, इलायची, बारीक छुहारा, सबको हमने कट करके पहले से रख लिए हैं। बट एक बात और मैं बताना चाहूँगी कि गाजर का कलर जो हो रेड वाली ही लीजिएगा, क्योंकि ये मीठी भी बहुत होती है और कलर आपको ऊपर ऐड नहीं करना पड़ता है और गाजर का कलर बहुत अच्छा होता है, जिसके कारण हलवा मेरा बहुत ही कलरफुल, बहुत ही अच्छा बन के आता है। यहाँ पे हमने दो बड़े चम्मच के करीब हमने यहाँ पे शुद्ध घी डाले हैं। आप इसे रिफाइंड में भी बना सकते हैं, बट घी में ज़्यादा ही स्वादिष्ट, बहुत ही टेस्टी बनता है। सर्दियों के मौसम में मार्केट में खूब गाजर मिलते हैं और ऐसे में गाजर का हलवा ना बनाए तो गाजर भी बुरा मान जाएगा। तो ज़रूरी से ट्राई करें, मस्ट ट्राई रेसिपी है, सभी को बेहद पसंद आएगा। और इसे कलाकंद मिठाई भी गाजर का कह सकते हैं, क्योंकि बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। अब इसमें हाफ टी स्पून करीब हम जीरा डालेंगे बस, और इसमें हमको किसी चीज़ को ऐड नहीं करना है। और दो इलायची को हमें इसे कूट कर इसमें डालना है और इसे चलाना है और इस फ्लेम को मीडियम रखना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने पेस्ट कर तैयार करके रखा था गाजर का, वो पेस्ट इसमें हम ऐड करेंगे। बारी बारी से करके धीरे धीरे हम सारे पेस्ट को इसमें डाल देंगे और अच्छे से सबको चलाएंगे। इसे हम हाई फ्लेम पे पहले पाँच मिनट के लिए भूनेंगे। जब इसमें का कुछ पानी जब सूख जाए तो हाई टू मीडियम पे करके इससे हम अच्छे से इसके पानी को सूखने देंगे। जब इसका पानी अच्छे से सूख जाए, हल्के से जब ड्राई हो जाए, तब इसमें हम दूध ऐड करेंगे। यहाँ पे दूध आपको फुल क्रीम दूध लेना है, कम क्रीम वाली दूध नहीं लेना है जो मार्केट में मिलती है फुल क्रीम, जो सबके घर में आती है, फुल क्रीम दूध लेना। और दूध को यहाँ पे हम ऐड करेंगे, बॉयल दूध ऐड करेंगे, फुल मलाई के साथ ऐड करेंगे, जिससे हमारा हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मलाईदार रबड़ीदार बन के तैयार होगा। यहाँ पे हमने दो के जी दूध के वो बॉयल करके डेढ़ के जी से हम कर लिया है, अच्छा से गाढ़ा दूध करके। तब इसमें हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, जो कि हमारा हलवा बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। आप मलाई देख रहे हैं, ऊपर से मलाई है, पूरा तैर रहा है, बहुत ही अच्छी हलवा बन के तैयार होगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी।
आप चाहें तो कच्चा दूध भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम ड्राई फ्रूट्स को ऐड करेंगे, नारियल के टुकड़े को और किशमिश को ऐड करेंगे और फिर इसे हम भूनेंगे अच्छे से। जब अच्छे से पूरे दूध सूख जाए इसमें तब तक इसे हम भूनेंगे। थोड़ा सा ऊपर से हम इसमें इलायची पाउडर ऊपर से डालेंगे और सारे ड्राई फ्रूट्स को हम एक साथ नहीं डालें। यहाँ पे फ्लेम को हमको हाई नहीं रखना है, पूरे ध्यान देना है, नहीं तो नीचे से तली से पकड़ने लगेगी तो हलवा मेरा अच्छा नहीं बनेगा। अब यहाँ पे एक उबाल आ चुकी है, गैस फ्लेम को मीडियम हाई के बीच में हमें कर देना है और धीमी आंच पे इसे अच्छे से पकने देना है। जब ये पूरे अच्छे से ड्राई हो जाएंगे तब तक हमें इसे भून के पकाना है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे स्टोर भी कर सकते हैं। इसका लॉन्ग लास्टिंग बहुत अच्छा है, महीने तक आपके बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और फ्रिज में रहेगा तो आप महीने दो महीने आप इस हलवा को रख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, एकदम मिठाई की तरह बिल्कुल ही ख़राब नहीं है कहीं भी इसमें, क्योंकि पानी यूज नहीं है इसलिए ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। लास्टिंग कम तब हो जाती है कि जब आप किसी चीज़ में पानी ऐड करते हैं, उसमें थोड़ा सा भी पानी का अगर कहीं भी असर रहता है तब जाके हमारी मिठाई या कोई चीज़ जो हम बनाते हैं जिसमें लास्टिंग नहीं रह पाती है तो उसमें कहीं ना कहीं पानी का असर होता है। तो इसमें कहीं भी पानी नहीं है, सिर्फ दूध और घी से तैयार हुआ है और ड्राई फ्रूट्स। तो आप इसका लास्टिंग बहुत अच्छा, इसे आप महीना दो महीना स्टोर करके रख सकते हैं। और इसे जिस शेप में बनाना चाहें आप, बर्फ़ी बना के, लड्डू बना के या कलाकंद के शेप में इसे कट करके आप अपने अनुसार जिस शेप में इसे बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। यहाँ पर अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें चीनी डालें। चीनी को आप पाउडर बना के भी डाल सकते हैं, मिक्सर ग्राइंडर में इसे पाउडर तैयार करके। चीनी इसमें कम ही मीठी अच्छी लगती है, बट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। आप कभी किसी मेहमान के घर, किसी गेस्ट में कहीं भी आप जा रहे हैं तो इसे डब्बे में मिठाई के पीसेज की तरह इसे कट करके बना कर आप ले जाएं। जब तक आप बन, बताएंगे नहीं तब तक उन्हें यकीन नहीं होगा कि आप इस मिठाई को खुद बनाया है और लाया, खुद चौंक जाएंगे। आप यकीन मानिए, एक बार आप इस तरह से करके देखिए, इस मिठाई बनाइए और पीसेज बनाकर आप कहीं भी जा रहे हैं आप लेकर जाइए और देख के चौंक जाएंगे कि आपने इस मिठाई को, इस हलवा को आपने खुद बनाया, क्योंकि बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स लगते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। अब यहाँ एक प्लेट लीजिए, उस प्लेट में घी से उसे ग्रीस कर दीजिए, पूरे में फैला दीजिए और उस पर जितने भी मिश्रण हमने तैयार किए हैं सारे मिश्रण को उस पर हम डाल देंगे और छलनी की मदद से उसे हम पूरे में फैलाएंगे। ये गाजर का हलवा टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी बहुत है, क्योंकि मार्केट के महंगी से महंगी मिठाई इसका मुकाबला नहीं कर सकती, जो कि सिर्फ दूध ड्राई फ्रूट से तैयार हुए हैं फ्रेंड्स। इसे ज़रूर ट्राई करें। अभी गाजर का सीज़न है तो हम ताज़े ताज़े गाजर खूब मिल रहे हैं, तो इसे हर मौके पे जब दिल करे इससे बनाएं और इन्जॉय करें, मुंह मीठा करें।
अब इसे हम ड्राई फ्रूट से डेकोरेट करेंगे। ऊपर से जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हो, उससे आप ऊपर से डालें और चम्मच से हल्के से पुश करके इसे दबाएँ और सेट करें। ये हलवा और ज़्यादा अच्छा दिखे और खूबसूरत तो इसके लिए हम इसे चांदी वर्क से डेकोरेट करेंगे। बहुत ही अच्छा दिखने लगता है ऊपर से। इसका मुकाबला महँगी से महँगी मिठाई नहीं कर सकती फ्रेंड्स। तो आप इसे ज़रूर बनाएँ और जिस शेप में आप इसे कट लगाना चाहते हैं, इसे कट करें और इंजॉय करें, इसे स्टोर करें, एयर टाइट डब्बे में भर के स्टोर करें। लीजिए, लाजवाब दानेदार गाजर का हलवा बनके तैयार है। यहाँ पास से मैं दिखा रही हूँ, देखिए कितना अच्छा बनके हलवा तैयार हुआ है। अब ढेरों पैसा खर्च करके बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे सफ़र में भी आसानी से ले जा सकते हैं। देखिए एक बाउल में मैं इसे निकाल, उम्मीद करती हूँ कि आज की हमारी रेसिपी गाजर का हलवा आप सबको पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलती हूँ ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।